Goenkans, आशा है आप सभी अपने अपने घरों में सुरक्षित हैं। प्यारे बच्चों, आप सभी का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। Goenkans, आज का जो हमारा प्रसंग है कौन सिखाता है। प्यारे बच्चों, जो ये नीचे दिया गया कार्य है इनको आप अपनी पुस्तक पर करेंगे, मतलब अपनी बुक पर करेंगे। आपका जो आज का कार्य है पेज नंबर 14 है। प्यारे बच्चों, हमारा जो प्रसंग है भाषा को समझें। भाषा को समझें, इसका मतलब हमें जो पहला दिया गया है इसको हमें समझना है और अपनी पुस्तक पर लिखना है। पहला हमारा दिया गया है समान तुक वाले शब्द। तो प्यारे बच्चों, समान तुक वाले शब्द का अर्थ होता है, समान तुक वाले शब्द का मतलब है हमें मिलते जुलते शब्द लिखने हैं, राइमिंग वर्ड जैसे आप करते हो, मिलते जुलते शब्द, मिलते जुलते शब्द लिखने हैं बच्चों। पहला शब्द हमारा है कौन, और कौन का शब्द आएगा, समान तुक वाला शब्द कौन में आएगा, मौन। प्यारे बच्चों, दूसरा शब्द है चिड़िया, और चिड़िया का शब्द आएगा बिड़िया, गुड़िया। लालन का शब्द आएगा पालन। चलना का शब्द आएगा मलना। सारे का शब्द आएगा तारे, और खेल का शब्द आएगा तेल या रेल। आशा है आप सभी को मेरी बात समझ में आ रही है। दूसरा दिया गया है शब्द के अर्थ चुनकर लिखो। Goenkans, शब्द के अर्थ मतलब यहाँ पे आपको शब्द दिए गए हैं और इन शब्दों के आपको अर्थ लिखने हैं। जैसे ऊपर शब्द दिए गए हैं, पहला शब्द है पेड़, दूसरा है पंछी, तीसरा है जननी, चौथा है सूर्य, पांचवा है नीड़ और छठा है, छठवां है जानवर। प्यारे बच्चों, पहला जो शब्द हमारा है दिया गया है घोंसला। तो घोंसला का अर्थ क्या है? नीड़। घोंसले में हमने लिखना है नीड़। माँ का अर्थ क्या होता है बच्चों? जननी। जननी का अर्थ यानी जो हमें जन्म देती है। प्यारे बच्चों, अगला शब्द है तरु। तरु में क्या आएगा? पेड़। तरु का अर्थ है पेड़, जैसा कि हमने कक्षा में पहले भी पढ़ा है Goenkans, तरु का अर्थ है पेड़। उसके बाद हमारा शब्द है पशु, और पशु का अर्थ क्या होता है? जानवर। पक्षी, पक्षी का अर्थ क्या है प्यारे बच्चों? पंछी। पंछी यानी परिंदे। शाबाश। आखिरी जो शब्द हमारा है सूरज। सूरज का अर्थ क्या आएगा? सूर्य, यानी सूरज का अर्थ आएगा सूर्य। आशा करती हूँ प्यारे बच्चों आप सभी को मेरी जो कक्षा में मैंने आपको आज समझाया, आपको पढ़ाया, आप सभी को समझ आया है और आप सब इस कार्य को अपनी पुस्तक पर करेंगे। प्यारे बच्चों, मेरी तरफ से आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं आपको अगली क्लास में फिर से एक बार फिर सिखाऊंगी। धन्यवाद।